हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों अपन ने कान्हड़ देव चौहान के बारे में बात कर ली थी, आज पढ़ेंगे जालौर के चौहान के बारे में। ठीक है, और जालौर के चौहान के बारे में बात करने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और घंटे के बटन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करना ताकि सबसे पहले वीडियो आपके पास में आ जाएगी। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। जालौर के चौहान। जालौर के जो चौहान हैं जबालीपुर से, जालौर जबालीपुर से इनका नाम जालौर पड़ा हुआ है। और जालौर में किले की बात करें तो सुवर्णगिरी या सोनगढ़ किला है। ठीक है, यहाँ पे शासक कीर्तिपाल चौहान ग्यारह सौ इक्यासी से ग्यारह सौ बयासी ईस्वी तक इनका शासनकाल रहा है, यानी एक ही वर्ष का शासनकाल रहा है, ज़्यादा नहीं रहा इनका। और जालौर के चौहान राजवंश के संस्थापक कहलाते हैं। ठीक है, प्रश्न आ जाए कि जालौर के चौहान राजवंश का संस्थापक कौन कहलाता है तो कीर्तिपाल चौहान। और यह नाडोल के शासक अल्लण के पुत्र हैं। तो प्रश्न ये भी आ सकता है कि कीर्तिपाल चौहान किसके पुत्र हैं तो नाडोल के शासक अल्लण के पुत्र हैं। इन्हें कितु की उपाधि मिली है। ठीक है, कितु यानी एक महान राजा, यह उपाधि एक महान राजा को दी जाती है। और यह जोधपुर शासक जसवंत सिंह प्रथम के दीवान रहे हैं, मोहन नैन्सी के अनुसार। ठीक है, यह जो दी है मोहन नैन्सी ने यह जानकारी दी। आगे आता है समर सिंह। तो समर सिंह का जो कार्यकाल है ग्यारह सौ बयासी से बारह सौ पाँच तक रहा है। समर सिंह ने जालोर में सुवर्णगिरी पहाड़ी के चारों ओर परकटों का निर्माण किया है, परकोटे का निर्माण यानी चारों ओर बाउंड्री का निर्माण किया है जो भी सुवर्णगिरी है। तो समर सिंह ने अपने पुत्री लीलावती की शादी भीमसिंह द्वितीय गुजरात के शासक के साथ करवाई थी। ठीक है, समर सिंह ने अपने जो पुत्री लीलावती के, के नाम से है उसकी शादी भीमसिंह द्वितीय जो गुजरात का शासक है उसके साथ करवाई थी। आगे आता है उदय सिंह। उदय सिंह के समय में बारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में इल्तुतमिश ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था तथा उदय सिंह ने धनराशि देकर इल्तुतमिश के साथ संधि कर ली थी। और दिल्ली के सुल्तान नसरुद्दीन मोहम्मद ने बारह सौ छप्पन ईस्वी में जालोर पर आक्रमण किया था। दिल्ली के सुल्तान नसरुद्दीन मोहम्मद ने बारह सौ छप्पन ईस्वी में जालोर पर आक्रमण किया था। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है।
आगे आते हैं चोचिंग देव। चोचिंग देव जो सुधा माता मंदिर जालौर का निर्माण चोचिंग देव ने करवाया है। इनका शासनकाल बारह सौ सत्तावन से लेकर बारह सौ बयासी ईस्वी तक रहा है। आगे आता है सामंत सिंह बारह सौ बयासी से तेरह सौ पाँच ईस्वी, कान्हड़ देव चौहान तेरह सौ पाँच से तेरह सौ ग्यारह सौ ईस्वी। तो कान्हड़ आगे कान्हड़ देव चौहान व एक यानी अलाउद्दीन खिलजी के मध्य संघर्ष का कारण क्या क्या था वो देखेंगे। तो गुजरात विजय से सोमनाथ मंदिर में रखे शिवलिंग को तोड़कर लौट रही अलाउद्दीन खिलजी की सेना पर कान्हड़देव चौहान के सेनापति जेता देवड़ा ने आक्रमण किया। इस कारण एक एक की सेना ने सारा धन छोड़कर भाग गई थी। तो कान्हड़देव ने इन पांच शिवलिंग के टुकड़ों को सराणा गांव जालौर में स्थापित करवाया था। ठीक है, इस कारण एक ही के मध्य संघर्ष हुआ था। तो कान्हड़देव चौहान का शासनकाल तेरह सौ पाँच से तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में है और अलाउद्दीन खिलजी का बारह सौ सन्नू से तेरह सौ। ये जो घटना घटी थी ये अपने पहले वीडियो में भी इसकी चर्चा की है कि गुजरात से जो सोमनाथ मंदिर से रखे जो सोम गुजरात के सोमनाथ मंदिर में जो शिव शिवलिंग है उसको तोड़कर जो अलाउद्दीन खिलजी की जो सेना है, कान्हड़देव चौहान के सेनापति जो देवता और देवड़ा थे, उन्होंने उन पर आक्रमण कर दिया था। जो अलाउद्दीन खिलजी की जो सेना है वो कहाँ पर ठहरी हुई थी? जालौर के पास में एक दुर्ग है, वहाँ पर ठहरी हुई थी। तो जैसा देवड़ा जो कान्हड़देव के सेनापति हैं उन्होंने आक्रमण कर दिया और सारा धन छोड़, एक ही की जो सेना है सारा धन छोड़कर भाग गई वहाँ से। तो कान्हड़देव चौहान ने बाद में क्या किया कि इन पांचों शिवलिंग के टुकड़ों को सराणा गांव जालौर में स्थापित करवा दिया। तो इस कारण से कान्हड़देव चौहान और एक ही के मध्य संघर्ष होता है। किस तरह से होता है? वो तेरह सौ पाँच ईस्वी में होता है। जालौर पर आक्रमण करने के लिए सेनापति उन मुल्क सुल्तानी को भेजता है। अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है? एन उल मुल्क सुल्तान को भेजता है, परंतु कान्हड़देव व एका के सेनापति मध्य संधि समझौता होता है। परंतु क्या होता है, कान्हड़देव चौहान और एक ही के जो सेनापति है उन दोनों के मध्य में संधि हो जाती है और युद्ध नहीं होता है। और इस संधि के समझौते में क्या होता है कि कान्हड़देव ने अपने वीरमदेव चौहान को, कारण कान्हड़देव जो चौहान है उसका पुत्र कौन है? वीरमदेव चौहान है, अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में नियुक्त करेगा, ये संधि कर ले। ठीक है, अब मोहम्मद नैणसी क्या कहता है कि इनके अनुसार कान्हड़देव ने अपने पुत्र वीरमदेव को एक ही के दरबार में नियुक्त किया। और फरिश्ता क्या कहती है कि इसके अनुसार कान्हड़देव स्वयं एक ही के दरबार में उपस्थित हुआ था तथा एक ही को लड़कर कराया कि, कि आओ कभी जालौर। ठीक है, अब आते हैं फिरोजा बानो। फिरोजा बानो यह एक ही की पुत्र अलाउद्दीन, एक ही यानी अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री थी और इसने वीरमदेव के सामने विवाह का प्रस्ताव रखी रखा, ठीक है, कि वीरमदेव मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ, लेकिन वीरमदेव ने ठुकरा दिया कि मैं शादी नहीं करूँगा। इस वजह से वीरमदेव दिल्ली से भागकर जालोर आ जाता है वापस अपने पिताजी के पास में। अब फिरोजा, फिरोजा की जिद थी कि मैं वीरमदेव से, से ही शादी करूँगी, तो फिरोजा की जिद पर अलाउद्दीन खिलजी ने अपने सेनापति कमालुद्दीन जो गुर्ग है, गुर्ग को जालौर पर आक्रमण करने के लिए भेजा भेजता है। तो कमाल कमालुद्दीन जो गुर्ग है एक सेनापति सिवाना दुर्ग पर आक्रमण करता है। तो यहाँ पे कमालुद्दीन गुर्ग है और रास्ते में सिवाना दुर्ग बाड़मेर पड़ता है। तेरह सौ आठ ईस्वी की घटना है। तो यह सिवाना दुर्ग की कमालुद्दीन जो गुर्ग है वह सिवाना दुर्ग के घेरे को नहीं तोड़ पाता है। सिवाना दुर्ग के निर्माता कौन है? वीर नारायण पवार है, जो मारवाड़ के शासकों की शरणस्थली कहलाती है और जालोर दुर्ग की कुंजी भी कहलाती है। तो कमालुद्दीन गुर्ग जो है दुर्ग में प्रवेश करने में असफल रहता है। जो सवर्ण सिवाना दुर्ग है, कमालुद्दीन गुर्ग बावले सेनापति को लालच देकर अपनी ओर मिलाने का प्रयास करता है। तो सेनापति भावले के कहने पर कमालुद्दीन गुर्ग ने दुर्ग के बाहर स्थित भांडेरा तालाब में गौ रक्त मिलाया, जिससे इस दुर्ग में पेयजल की पूर्ति होती है। तो दुर्ग में अब क्या होता है कि कमालुद्दीन जो गुर्ग है चालाकी करता है अभी, तो जो भावला सेनापति है उसको लालच देकर अपने ओर अपनी ओर कर लेता है। तो जो सेनापति भावले रहता है, कमालुद्दीन कमालुद्दीन जो गुर्ग है उसके कहने पर दुर्ग के बाहर एक भांडेरा तालाब होता है, उसमें गौ रक्त मिला देता है, जिससे कि जो जल होता है दुर्ग में पेयजल की पूर्ति करता है। तो दुर्ग में पेयजल की अब कमी होने लगी भाई, तो दुर्ग के द्वार खोल दिए जाते हैं तथा सातल देव व उनका बेटा सोम केसरिया करते हैं तथा युद्ध करते हुए वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। और दुर्ग के अंदर अंदर की जो रानी मैणा देन है जोहर कर लेती है। और जीतने के बाद सिवाना दुर्ग का नाम क्या हो जाता है? केराबद रख दिया जाता है। किसने रखा? कमालुद्दीन गुर्ग ने रखा। अब आगे आता है मलकाना का युद्ध। तेरह सौ इक्कीस में कान्हड़ देव चौहान की राजपूत की सेना जो है मेड़ता नागौर में होता है ये युद्ध, और एक ही का सेनापति शम्स खां यहाँ पर पराजय होता है, उसको बंदी बना जाता है। ठीक है, अब आते हैं एक की, की जालोर दुर्ग पर विजय कैसे होती है। तेरह सौ ग्यारह की घटना है कि अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति कमालुद्दीन गुर्ग है वो जालोर दुर्ग पर जाता है। अब कान्हड़देव चौहान जालोर दुर्ग में प्रवेश करना चाहता है, परंतु कान्हड़ देखो जालौर दुर्ग में क्या है, कान्हड़देव चौहान है और जालौर दुर्ग में प्रवेश कौन करना चाहता है, एक ही का जो सेनापति है कमालुद्दीन गुर्ग दुर्ग में प्रवेश करना चाहता है, लेकिन यह जालौर दुर्ग में प्रवेश करने में असफल रहता है। देखते हैं कि क्या होता है कि हसब निजामी ग्रंथ है जालौर, उसमें क्या कहा जाता है कि जालौर दुर्ग के दरवाजे कभी भी किसी बाहरी शक्ति के द्वारा नहीं खोले गए हैं। हसब निजामी ग्रंथ क्या कहता है कि जालौर दुर्ग के जो दरवाजे हैं कभी भी किसी बाहर शक्ति बाहरी शक्ति के द्वारा नहीं खोले गए हैं। ठीक है, ये ग्रंथ ऐसा कहता है। अब आगे क्या होता है कि एक ही का जो सेनापति है कमालुद्दीन गुर्ग और जालौर दुर्ग का सेनापति कौन है, दहिया बीका है। तो कमालुद्दीन गुर्ग सेनापति को लालच देकर अपनी ओर मिलाता है। फिर वही रणनीति अपनाता है कमालुद्दीन गुर्ग की लालच दे देता है। तो दहिया बिक बिका हो जाता है। तो जो जो कान्हड़देव का सेनापति कौन है यहाँ पे, दहिया बीका है। वो लालच में आकर क्या होता है कि गुप्त के जो दुर्ग के गुप्त रास्ते हैं कमालुद्दीन गुर्ग को बता देता है और जो दहिया बीका है दुर्ग के रास्ते बताकर घर की ओर चला जाता है, जहाँ पर उसकी पत्नी का नाम क्या है, हीरा दे क्षत्रिय, उसकी कटार से उसकी हत्या कर देती है। ऐसा क्यों करती है? क्योंकि उसने जो दहिया बीका है उसने अपने राजा के साथ धोखा किया, ये बात उसकी पत्नी को पता चल पता चल जाती है। इस कारण क्या होती है कि उसकी पत्नी उसी उसी पति की हत्या करती है दहिया बीका की, और उसी की कटार से उसकी गला काट देती हत्या कर देती है। ठीक है, तो कमालुद्दीन गुर्ग यहाँ यहाँ पे दुर्ग में गुप्त रास्ता खोजकर सेना के साथ दुर्ग में प्रवेश कर जाता है और कान्हड़देव चौहान व कमालुद्दीन दुर्ग कमालुद्दीन के मध्य में तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में युद्ध होता है और इस युद्ध में कान्हड़देव चौहान जो होते हैं वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं और जालोर दुर्ग का नाम बदलकर जलालाबाद कर दिया जाता है तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में। ठीक है, अब मोहम्मद कासिम फरिश्ता के अनुसार कमालुद्दीन गुर्ग ने जालोर पर दुर्ग पर विजय तेरह सौ दस ईस्वी में ही हासिल कर लेती है, ऐसा कहा जाता है। और गुल बिहस्त के अनुसार क्या है कि यह फिरोजा की धाई माँ थी। गुल बिहस्त यह फिरोजा की धाई माँ थी जिसने वीरमदेव के साथ युद्ध लड़ा था। और वीरमदेव ने अपनी कुल कुल देवी कौन है उसकी, आशापुरा माता के मंदिर के सामने कटार से अपना शीश काट लिया। और वीरमदेव का जो कटा हुआ सिर है फिरोजा का, जो फिरोजा फिरोजा होती है, फिरोजा कौन है, उसकी प्रेमिका है, उसको सौंपा जाता है। तो फिरोजा वीरमदेव के शीश को सीने से लगाकर जल समाधि ले लेती है। क्या होता है दोस्तों, जो वीरमदेव का जो कटा हुआ सिर है फिरोजा का फिरोजा का सौंपा जाता है। फिरोजा कौन है, उसकी प्रेमिका है जो उससे शादी करना चाहते थे, लेकिन वीरमदेव से शादी नहीं करना चाहता था। तो फिरोजा भी उसकी उसके कटे हुए सिर को लेकर क्या होती है, सीने से लगाकर जल समाधि ले लेती है और वह भी मर जाती है। तो आगे क्या होता है कि जालौर दुर्ग के बारे में कहावत है कि राई के भाव रात में आए और रात में ही बीत गए। अब हसम निजामी जो का ग्रंथ है ताज उल मिसर, इस ग्रंथ में जालौर दुर्ग के लिए कहा गया है कि इस दुर्ग के दरवाजे कभी किसी बाहरी शक्ति के आक्रांत के द्वारा नहीं खोले गए हैं, चाहे वह कितने भी शक्तिशाली क्यों नहीं रहा हो। ठीक है, ये तो इसने गुप्त रास्ते से गए गए थे इसलिए युद्ध हो गया था, बाकी किसी बाहरी शक्ति से द्वारा ये दुर्ग नहीं खोले गए। आगे आता है हाड़ा राजवंश, उस ठीक है, वो अपन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। कोटा प्लस बंदी के चौहान है, इस नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। ठीक है, तो थैंक यू, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।